हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं स्वराज, मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को ये मेरे पास एक 12 वोल्ट का battery है ख़राब हुआ तो आप इसको किस तरीके से ठीक कर सकते हो ये सिखाऊंगा। तो आपको अगर हमारा नेक्स्ट वीडियो चाहिए या देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बगल में घंटी को ऑल सेट करके रखिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो ये देखिए, ये हमारे पास एक क्लैम्प मीटर है। ये इसको इसको मैं डीसी वोल्ट पे सेट करके इसका जो वोल्ट है मैं चेक करूँगा। तो ये मैं, ये हमारा जो 12 वोल्ट का battery है, इसमें 12 वोल्ट चौदह वोल्ट का battery है, ये 12 वोल्ट ही सब लोग बोलते हैं। इसका जो पीछे लिखा हुआ है 12 वोल्ट, तो मैं इसको अभी चेक करूँगा। ये देख सकते हो ये 9 वोल्ट दिखा रहा है, 12 वोल्ट का battery 9 वोल्ट दिखा रहा है, मतलब 3 वोल्ट कम हो चुका है। और जो हमारा जो राइट साइड पर है ये सही है, मैं आपको दिखा सकता हूँ कौन सा सही है कौन सा ख़राब है। ये देख सकते हो ये हमारा battery है, देखो 13 वोल्ट निकल रहा है। ये जो बारह वोल्ट मतलब चौदह वोल्ट का battery है, सब लोग बारह वोल्ट बोलते हैं लेकिन ये चौदह वोल्ट का battery है, ये बाइक में लगता है। इसमें ऐसे देखिए तेरह वोल्ट निकल रहा है। तो इसको चेक करने के लिए मैं तो आपको वोल्ट दिखा दिया, और ये सही है, अंदर से सही है या ख़राब है, इसको टेस्ट करने के लिए ये मेरे पास एक बारह वोल्ट डीसी कन्वर्टर है, मतलब ये एक हमारे पास ये मिनी इन्वर्टर है, इसका वीडियो है, चैनल पर जाकर देख सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। सो ये देखिए, इसको मैं अभी चेक करूँगा। ये देखिए इसका जो ब्लैक माइनस दो वायर है, एक माइनस और एक प्लस, तो माइनस को माइनस और प्लस को प्लस में लगा दिया। तो ये देख सकते हो जो हमारा इन्वर्टर है ये ऑन हो चुका है। मैं आपको इसका जो लाइट है ये दिखा देता हूँ। ये मेरा वायर खुल गया है, मैं इसको दोबारा से लगाता हूँ। लगाने के बाद आपको दिखाता हूँ, ये हमारा जो इन्वर्टर है इसके थ्रू मैं अब लाइट जला सकता हूँ। मेरे पास एक एलईडी लाइट है, मैं इसको थ्रू उसको एलईडी लाइट को जला कर दिखाऊंगा। ये दोनों battery मतलब कौन सा battery से जलता है और कौन सा में नहीं। ये देख सकते हो जो हमारा इन्वर्टर है ये ऑन हो चुका है। सो ये हमारे पास एक पाँच वाट का एलईडी लाइट है, इसको मैं जलाऊंगा ये वाला इन्वर्टर के अंदर। तो मैं ये रहा मेरा जो एलईडी लाइट है, मैं इसको यहाँ पर रख देता हूँ। इसका जो टू पिन प्लग है ये देख देख सकते हो, मैं इसको पीछे लगाऊंगा। सो ये देख सकते हो जो हमारे बारह वोल्ट battery के थ्रू ये वाला एलईडी लाइट जल रहा है, ये देख सकते हो। तो हमारी ये जो battery है ये सही है। और जो हमारा दूसरा वाला battery है, मैं इसको फटाफट खोल के वहाँ पर लगा देता हूँ इसका वायर। ये हमारा जो दूसरा वाला battery है, मैं इस आपको लाइट में सामने रख देता हूँ। जो हमारा जो दूसरा वाला battery है इसके तो अंदर में लगा देता हूँ। ये देखिए जो हमारा लाइट है ये नहीं जल रहा है। हमारा इन्वर्टर तो ऑन हो रहा है लेकिन लाइट नहीं जल रहा है। ये आप देख सकते हो इन्वर्टर तो ये देखिए इन्वर्टर में सप्लाई आ रहा है, मतलब वोल्ट कम है, इस वजह से मैं आपको दूसरा वाला लगा कर आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो ये हमारा जो battery है ये ओके, ताकि आपको डाउट ना रहे। वीडियो आप एकदम मतलब वीडियो एकदम हंड्रेड परसेंट जेन्युइन वीडियो है। आपको अगर हमारा नेक्स्ट वीडियो देखना चाहते हो तो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट करके रखिए।
सो ये देखिए, आपको ये वाला बैटरी को सबसे पहले क्या करना होगा, इसका जो ढक्कन है इसको खोलना पड़ेगा। तो आपको कहाँ पर ढक्कन मिलेगा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये ऊपर है, ऊपर आपको शायद दिख रहा होगा, ये देख सकते हो, ये इसका जो कवर लगा हुआ है इसको खोलना पड़ेगा। इसको खोलने के लिए इस साइड में देख सकते हो, यहाँ पर एक पेचकस घुसाने का की तरह एक जगह है। तो यहाँ पर मेरे पास एक पेचकस है, मतलब टेस्टर है, इसके थ्रू मैं इसको खोलने की कोशिश करूँगा, इसके थ्रू मैं इसको खोल खोलूँगा। सो इसको आराम से थोड़ा खोलिए, नहीं तो ये टूट टूट सकता है। बहुत ही हार्ड, मतलब बहुत ही फेविक्विक के थ्रू इसको फिक्स किया गया है। सो मैं इसको बहुत ही, मतलब इसको मैं धीरे से मैं खोलने की कोशिश करता हूँ। सो देख सकते हो इसके अंदर से जो बैटरी का जो पानी है ये थोड़ा बहुत लीकेज हो रहा है। ये देख देखिए मैं इसको फटाफट खोल देता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। सो बहुत ही मुश्किल से मैंने इसको खोल दिया हूँ। सो ये देखिए, इसको मैंने बहुत ही मुश्किल से खोल दिया हूँ। और देख सकते हो ये यहाँ पर इसका छः पॉइंट है, तो छः छः के छः पॉइंट को मैं अभी खोल देता हूँ, बाहर निकल देता हूँ। सो ये देखिए, मैंने एक को निकल दिया हूँ, अभी दूसरे को इससे करके मैं छः, इसका जो छः पॉइंट है, ढक्कन है, छः के छः ढक्कन को मैं इसको बाहर निकल देता हूँ। इसके अंदर जो छः सेल बना हुआ है इसके अंदर, और इसके अंदर हमें क्या करना होगा, पानी मतलब बैटरी का जो ऑयल है इसको डालना पड़ेगा। सो ये देख सकते हो, ये जो हमारा बैटरी है खाली है। मैं आपको अंदर से दिखा देता हूँ अंदर क्या चीज़ है या नहीं। सो देख सकते हो अंदर कुछ भी नहीं है। मैं इसको उल्टा करके आपको दिखा देता हूँ, आपको शायद यकीन हो जाए। इसके अंदर पानी रहता है तो बैटरी ऑयल रहता है, नहीं है। तो मैं इसको क्या करता हूँ, इसको अंदर मतलब उल्टा करके आपको दिखा देता हूँ, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। ये देख सकते हो कुछ भी नहीं है। तो इसको इसके अंदर हम क्या करेंगे, हमारे पास ये वाला देखिए, ये वाला हमने पानी बनाया हो। ये देखिए, एक कप पानी ले लिया एक गिलास के अंदर। इसके अंदर अभी नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे ताकि जो भी नमक है ये पानी के साथ घुल जाए। तो मैं इसको अच्छी तरीके से घुला देता हूँ। ये देखिए, ये जो हमारा पानी है, मतलब जो वाटर है, तैयार हो चुका है। इसको हम क्या करेंगे, ये देखिए सिरिंज है, सिरिंज के थ्रू इसके अंदर हम इसको डालेंगे। तो ये मैं आपको इसको थोड़ा अच्छी तरीके से कैमरे के अंदर लाल डाल देता हूँ। तो इसके अंदर हम डालेंगे। तो ये सिरिंज को मैं खोल देता हूँ, नहीं तो ये पानी नहीं खींच पा रहा है। तो ये देख सकते हो, मैं इसको इसको खींच कर इसके, इसके अंदर पूरा पानी फुल कर दे, देता हूँ। सो ये देखते देख सकते हो यहाँ पर हमारा 2.5 पॉइंट फाइव एम एल का है ये सिरिंज। तो इसके अंदर हम इसको पानी डालेंगे। एक सिरिंज को हम तीन, इसका जो कैप छः कैप है, इसके अंदर तीन कैप के अंदर डालेंगे एक सिरिंज को, और दूसरा जो सिरिंज और फुल करके और तीन जो बचा हुआ तीन कैप है इसके अंदर हम डालेंगे। तो ये देख सकते हो, इसको हम डाल देते हैं कुछ इस तरीके से, आप डाल सकते हो। और हाँ दोस्तों, आपको ये नया जैसे तो काम नहीं करेगा, लेकिन एकदम पड़ा हुआ बैटरी से ज़्यादा काम करेगा। मतलब नया जैसे तो ये नहीं बन पाएगा, नया जैसे तो कंपनी बना पाएंगे। आपको इसे बनाने के लिए आप मतलब आपका पड़ा हुआ battery को आप यूज़ कर सकते हो इस तरीके से। तो इसके अंदर डालने के बाद इसके अंदर जो इसका जो अंदर का जो गैस है इसको निकालने के लिए मैं जो इसका कैप के अंदर थोड़ा होल्स कर देता हूँ। सो ये देखिए हमने यहाँ इसके अंदर थोड़ा होल्स कर ताकि इसका जो अंदर का जो गैस है वो बाहर आ सके। तो मैं इसका जो छः जो छः इसका जो कैप है छः को छः को मैं खोल मतलब होल्स कर देता हूँ। देखिए ये होल्स हो चुका कर दिया है, इसका जो रबर है वो बाहर आ चुका है, तो आ चु आ चुका था तो मैं इसको अंदर डाल देता हूँ। डालने के बाद इसका जो कैप है इसको मैं ऐसे ही हाथ के थ्रू मैं इसको ऐसे ही फिक्स कर देता हूँ। तो ये देखिए मैं इसको ऐसे ही फिक्स कर दिया, आप भी ऐसे ही फिक्स कर दे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और ये देखिए ये हमारे पास एक बारह वोल्ट का चार्जर है। देखिए इसका जो चार्जर का जो प्लस वाला पॉइंट है इसको मैं प्लस में लगा देता हूँ और जो माइनस वाला पॉइंट है इसको माइनस वाले वायर के साथ मैं लगा देता हूँ। और ये जो चार्जर है, चार्जर का वीडियो है मेरे चैनल पर, आप जाकर देख सकते हो। या फिर ये वीडियो को एंड स्क्रीन पर, वीडियो लास्ट स्क्रीन पर एक वीडियो आएगा, वो ये चार्जर का बनाने का वीडियो आएगा, आप वो वाला वीडियो देख सकते हो। तो देखिए मैं इसको टू ट्वेंटी वोल्ट पे सप्लाई पे लगा देता हूँ। सप्लाई लगाने के बाद ये देख सकते हो मैं टू ट्वेंटी वोल्ट पे सप्लाई पे लगा दिया हूँ ये वाला जो चार्जर है। तो ये देख सकते हो मैं इसको ऑन सप्लाई ऑन कर देता हूँ। ये देखिए हमने जो स्विच है ये ऑन कर दिया, ये जो अभी हमारा जो battery है ये चार्ज हो, हो रहा है। तो मैं इसको लगभग आधा घंटे तक मैं इसको चार्ज कर देता हूँ। सो देख सकते हो ये मेरा जो है थर्टी मिनट्स हो चुका है। तो मैं इसको अभी ऑफ़ कर देता हूँ। ऑफ़ करने के बाद जिसका जो वायर है ये मैं इसको बाहर निकल देता हूँ। इसका जो प्लस और माइनस वाला जो वायर है मैं इसको बाहर निकल देता हूँ, खोल देता हूँ इसको। अभी इसको हम चेक करेंगे वो वाला इन्वर्टर लगाकर। सो कहाँ गया, ये रहा मेरा इन्वर्टर, इसको मैं अभी लगाऊंगा। तो मैं आपको आपको दिख सके इसलिए मैं इन्वर्टर को थोड़ा साइड में रख देता हूँ। और ये रहा, तो मैं एलईडी बल्ब को यहाँ सामने रख देता हूँ। सो आपको अगर मतलब आपको दिख सके अच्छे तरीके से, मैं इसका जो माइनस वाला वायर को माइनस में और प्लस वाला प्लस को, ये देखिए हमारा जो एलईडी लाइट है ये ग्लो कर रहा है, जल रहा है। हमारा जो इन्वर्टर मतलब battery है ये सही हो चुका है। सो आप देख सकते हो। और अभी मैं हम क्या करेंगे, इसका जो वोल्ट है ये चेक वोल्ट चेक करेंगे क्लैम्प मीटर के थ्रू। तो मैंने क्लैम्प मीटर को डीसी वोल्ट पे सेट कर दिया हूँ। आपको पहले नौ वोल्ट दिखा रहा था, अभी देखते हैं कितना वोल्ट दिखाता है। सो ये देखिए ये दस ग्यारह वोल्ट शो हो रहा है, मतलब हमारा जो टू वोल्ट इंक्रीज हो चुका है ये पानी डालने के बाद।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको अगर हमारा नेक्स्ट वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और जब बगल में घंटे आएगा उसको ऑल पे सेट करके रखिए। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।